हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम A Question Of Trust का फुल समरी करेंगे। कहा जाता है कि एक चोर को पकड़ने के लिए चोर को लगा दो, परंतु यह भी कहा जाता है कि चोरों के मध्य में सम्मान होता है। यह कहानी किस कहावत को चरितार्थ करती है? होरेस डेनबी पचास वर्ष का एक अविवाहित व्यक्ति था। वह ताले बनाता था और उसका व्यापार बुरा नहीं था। वह आमतौर से ठीक था, सिवाय कि उसे गर्मियों में पराघात ज्वर के दौरे पड़ जाते थे। हर कोई होरेस को एक अच्छा, ईमानदार और सम्मानित व्यक्ति समझता था, लेकिन वह पूर्ण रूप से ईमानदार नहीं था। होरेस डेनबी को दुर्लभ और महंगी पुस्तकों की सनक थी। इसके लिए उसे अतिरिक्त धन की आवश्यकता थी। वह अपने महंगे शौक को आगे बढ़ाने के लिए हर साल एक तिजोरी लूटा करता था। लूट से जो पैसा उसे मिलता था, उससे वह एक एजेंट के जरिए गुप्त रूप से अपनी मनपसंद पुस्तकें खरीद लिया करता था। होरेस डेनबी कभी भी जल्दबाजी में काम नहीं करता था। हर डकैती बहुत ही मुकम्मल ढंग से नियोजित थी। उसकी सभी सेंधमारियाँ पूर्ण रूप से सफल थी। उसे यह निश्चित लगता था कि शॉर्ट ओवर ग्रेंज में होने वाली सेंधमारी भी पहले वाली की तरह ही सफल होगी। वह दो सप्ताह से उस मकान, उसके कमरे, बिजली के तारों, रास्तों और बाग के बारे में अध्ययन करता रहा था। उसे पता था कि ग्रेंज पर काम करने वाले दो नौकर बाहर सिनेमा देखने हुए गए थे। उसने एक पत्रिका में छपे एक लेख से पता लगा लिया कि सेफ कहाँ पर रखी हुई है। उसने गृह प्रबंधक को रसोई के दरवाजे पर चाबी टांगते देख लिया था। होरेस डेनबी बाग की पिछली दीवार से बाहर आया। उसने ध्यानपूर्वक अपने औजारों को एक बैग में रख लिया। छोटे से कुत्ते ने उसे देखा और भौंकने लगा। वह कुत्तों को शांत रखना जानता था। उसने कुत्ते को उसके सही नाम शेरी से पुकारा और कुत्ते का व्यवहार मैत्रीपूर्ण हो गया। उसे पता था कि तिजोरी में पंद्रह हजार पाउंड कीमत के आभूषण हैं। उन्हें बेचकर पाँच हजार आसानी से प्राप्त किए जा सकते थे और वह राशि उसे एक साल खुश रखने के लिए पर्याप्त थी। उसके लिए तिजोरी खोलना मुश्किल कार्य नहीं था।
उसने सारा जीवन तालों और तिजोरियों में ही बिताया था। वह बैठक में तिजोरी खोलने के लिए गया। तिजोरी वहाँ पर थी। उसने अपनी नाक में सुरसुराहट महसूस की। वह छींक मारने लगा। अचानक ही उसे एक औरत की आवाज़ सुनाई पड़ी। उसने एक विशेष उपचार से परागज ज्वर का इलाज कराने के लिए नसीहत दी। उसने एक युवा सुंदर औरत को लाल वस्त्रों में वहाँ खड़ा पाया। वह लाल वस्त्र धारण किए हुए महिला बहुत ही विश्वास और अधिकार से व्यवहार कर रही थी। उसने कहा कि उसे अपने घर में एक सेंधमार के पाए जाने की अपेक्षा नहीं थी। भागने का प्रयत्न करने पर उसने पुलिस को बुलाने की धमकी दी। समाज को इस प्रकार के सेंधमारों से अपनी रक्षा करने की आवश्यकता है। हॉरेस ने उसे बताया कि वह उन्हीं के यहाँ सेंधमारी करता है जिन लोगों के पास बहुत से पैसे होते हैं। उसने उससे कभी भी ऐसा दोबारा ना करने की प्रतिज्ञा की। हॉरेस ने उससे बाहर जाने की याचना की। इन सभी कार्रवाइयों के दौरान हॉरेस डेनबी उसे गृहस्वामिनी ही समझने की गलती करता रहा। होरेस ने उसे बताया कि वह हताश था और उसको बाहर जाने देना चाहिए। वह जेल जाने के विचार मात्र से ही घृणा करता था। उस महिला ने होरेस की परेशानी और भय का शोषण किया। उसने उसे एक समझौता कर लेने के लिए कहा। उसे उसके लिए तिजोरी खोलनी चाहिए। उसे एक रात्रि आयोजन में जाने के लिए आभूषणों की आवश्यकता थी। केवल तभी वह उसे घर से बाहर जाने की स्वीकृति प्रदान करेगी। होरेस ने तिजोरी खोली और वे आभूषण उस युवती को सौंप दिए। फिर वह प्रसन्नतापूर्वक बाहर निकल गया। तीसरे दिन के दोपहर एक पुलिस वाले ने उसे गिरफ्तार कर लिया। उसे शॉर्ट ओवर ग्रेंज पर हीरों के लिए की गई सेंधमारी के लिए पकड़ा गया। उसे तिजोरी पर छोड़े हुए अंगुलियों के निशान के आधार पर पकड़ा गया। उसने बिना दस्ताने पहने ही तिजोरी खोली थी। होरेस ने वकालत की कि स्वयं गृह स्वामिनी ने ही उसे अपने लिए तिजोरी खोलने के लिए कहा था। फिर असली गृहस्वामिनी प्रकट हुई। वह एक सफ़ेद बालों वाली तेज तर्रार जुबान वाली साठ वर्ष की औरत थी। उसने कहा कि होरेस की गढ़ी हुई कहानी बकवास थी। लाल वस्त्र धारण किए हुए महिला आभूषणों के साथ चंपत हो गई और होरेस को जेल भेज दिया गया। लाल कपड़े वाली महिला ही असली गुनाहगार और सेंधमार थी। उसने होरेस डेनबी को पूर्ण रूप से मात दी और उसे छका दिया। तो दोस्तों, A Question of Trust का फुल समरी कंप्लीट हुआ।
आप दूसरे चैप्टर्स का भी समरी चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और इससे रिलेटेड वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर आपको इससे जुड़ी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।